तो बहुत से हमारे दोस्त इंस्टाग्राम पे मैसेज कर रहे हैं कि भाई lahore 1947 का टीजर कब आएगा या पोस्टर कब आएगा। तो दोस्तों मैं उन्हीं को बताना चाहूँगा कि इसका भाई टीजर, पोस्टर एंड ट्रेलर कब कब आ सकता है। दोस्तों अभी अभी ये मूवी अनाउंस हुई है और announcement में आपने साफ साफ देखा होगा बहुत सारी जगहों पे आमिर खान, Rajkumar Santoshi एंड sunny deol ये तीनों एक साथ आ रहे हैं, एक साथ एक मूवी कर रहे हैं। हालांकि लीड एक्टर जो होंगे वो तो sunny deol होंगे, यानी कि बतौर एक्टर जो काम करेंगे वो sunny deol करेंगे। इसमें एक्टर के तौर पे आमिर खान नहीं होंगे। आमिर खान की प्रोडक्शन हाउस में ये मूवी बनेगी एंड जो मूवी डायरेक्ट करेंगे वो करेंगे Rajkumar santoshi। यानी कि सत्रहवीं मूवी है जो ये अपने प्रोडक्शन हाउस से जो है प्रोड्यूस कर रहे हैं, पैसा लगा रहे हैं। Rajkumar santoshi से ये मूवी डायरेक्ट करा रहे हैं और वो भी इसलिए करवा रहे हैं क्योंकि sunny deol एंड Rajkumar santoshi की जो एक बाउंडिंग है वो काफ़ी ज़बरदस्त है, अंडरस्टैंडिंग काफ़ी अच्छी है और इन दोनों की अंडरस्टैंडिंग से जब एक मूवी बन के निकलती है तो वो कहाँ तक पहुँचती है वो मुझे आप लोगों को बताने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। अगर नहीं जानते तो दामिनी, घातक और घायल जाके देख लो, मेरी बात पे आपको यकीन आ जाएगा अगर मैं गलत कह रहा हूं तो। दोस्तों अब यही चीज़ वो दोबारा से दोहराना चाहते हैं। आमिर खान बहुत ही शार्प माइंड आदमी है, आमिर खान बहुत चालाक आदमी है भाई, वो एक मिनट में समझ लेते हैं कि इस टाइम पे पब्लिक के दिमाग में क्या चल रहा है और पब्लिक क्या चाह रही है। देखो मैं ये मानता हूं कि आमिर खान बहुत ज्यादा होशियार आदमी है, उनको सिर्फ दोस्तों सिर्फ और सिर्फ पैसा कमाने से मतलब है, बिजनेस करने से मतलब है। अब वो खुद एक्टर एक्टिंग करें मूवी के अंदर या किसी और से करवाएं, क्योंकि वो बहुत जल्दी समझ जाते हैं कि इस टाइम पे पब्लिक क्या चाह रही है। देखो अगर वो चाहते तो खुद भी कोई मूवी करके पैसा लगा के, इतना पैसा है उनके पास कि खुद भी एक्टिंग कर सकते थे, लेकिन उनको पता है कि इस टाइम पे कौन ज्यादा चर्चाओं में है, कि sunny deol की क्या इस टाइम पे वैल्यू है जो इस टाइम पे मेरी भी नहीं है, समझ रहे हो। जो इस टाइम पे आमिर खान को भी पता है कि मेरी भी नहीं है, उस टाइम पे sunny deol साहब की जो है वैल्यू है। और इस टाइम पे अपने ऊपर पैसा लगाना, यानी कि मैं आमिर खान की एक सोच बता रहा हूँ, इस टाइम पे आमिर खान यही सोच रहे होंगे कि अपने ऊपर पैसा लगाने से अच्छा है मैं sunny deol साहब के ऊपर लेके एक मूवी बना दूं जिससे मैं दोस्तों एक अच्छा बिजनेस कर सकूं और लोगों तक एक अच्छा कंटेंट पहुंच सके और लोगों का जो एक प्यार है वो sunny deol साहब के लिए पहुंच सके। देखो एक मूवी बनना सिर्फ एक आदमी के लिए सीमित नहीं रहता है, बहुत सारे लोग उससे जुड़े होते हैं। अब Rajkumar santoshi अगर डायरेक्शन में आ रहे हैं तो हो सकता है कि उनका दोबारा से दुकान चालू हो जाए डायरेक्शन में, क्योंकि बहुत टाइम हो गया है कि एक अच्छी ब्लॉकबस्टर उनको दिए हुए है। और sunny deol साहब का दोस्तों दोबारा से चालू हो चुका है gadar 2 से, यानी कि gadar 2 में उन्होंने धमाल कमाल कर दिया था। तो अब इसी तरीके से दोस्तों आमिर खान भी दोबारा से वापसी करना चाहते हैं, क्योंकि भाई लास्ट मूवी उनकी लाल सिंह चड्ढा बुरी तरीके से लोगों को पसंद नहीं आई थी और फ्लॉप हो गई थी। तो इस तो अब आमिर खान दोबारा से वापसी करना चाहते हैं, बतौर एक्टर नहीं तो बतौर प्रोडक्शन हाउस। देखो एक होशियार आदमी ये नहीं सोचता कि मैं सिर्फ एक ही तरीके से काम करूं, अगर उसको उसी लाइन में कोई दूसरा काम मिल रहा है तो वो काम कर लेगा। भाई देखो मेन पर्पस है एक साठ अट्ठावन साल की उम्र में आके अगर आदमी को पैसा कमाने का मौका मिल रहा है तो वो करेगा। बाकी देखो बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो लोग ये सोचते रहते हैं कि यार हमें सिर्फ एक्टिंग ही करनी है, मुझे इसके अलावा और कुछ नहीं करना है। यार देखो उस वो एक बेवकूफ़ी वाला एक उनकी सोच होती है। अब sunny deol को आप देखो, sunny deol से बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। किसी ने सोचा था कि gadar 2 आएगी, sunny deol का दोबारा से एक स्टारडम तैयार हो जाएगा? किसी ने भी नहीं सोचा था। हालांकि सब यही सोच चुके थे भाई sunny deol एंड बॉबी देओल का जो है अब करियर खत्म हो चुका है, लेकिन किस्मत दोबारा से उनको बुला रही थी भाई। gadar 2 दोबारा से आई, sunny deol दोबारा उठे। अब उसी तरीके से बॉबी देओल भी एनिमल में आ रहे हैं। तो अब देखो ये नहीं है कि मैं अगर हीरो करता हुआ आ रहा था तो अब मैं हीरो ही बनूंगा, हीरो ही एक हीरो वाला ही एक कैरेक्टर निभाऊंगा वरना मूवी नहीं करूंगा। भाई अगर ऐसी सोच रखोगे या कोई एक्टर या कोई बड़ा एक्टर या छोटा एक्टर अगर ऐसी कोई सोच रखता है तो वो भाई अपना बोरिया बिस्तर उठाए और अपने घर को निकल ले। क्योंकि भाई सामना वाला अगर पैसा लगा रहा है, अगर तुम इतने बड़े एक्टर नहीं हो तो अगर सामने वाला तुम्हारे अंदर कोई ऐसी ऐसी चीज देख रहा है कि तुम एक विलन का किरदार निभा सकते हो तो भाई पकड़ो काम को, पकड़ो काम। तो ऐसा है कि भूखा होना चाहिए काम का, भूख आई। एनिमल में क्या था, बॉबी देओल ने पकड़ी, अब देखो क्या जबरदस्त एक निकल के उभरेंगे। और यही नहीं भाई, स्टार्टिंग में शाहरुख खान क्या करते थे, शाहरुख खान ने भी यही करा भाई, काम की तलाश थी, जो मिला वो कर लिया, डर, बाजीगर, अंजाम, इसमें क्या था भाई, जबरदस्त एक्टिंग करी, देखने को विलन थे लेकिन एक जो सूरत निकल के आ रही थी वो भाई एक हीरो की भी आ रही थी, समझ रहे हो। तो उसी तरीके से दोस्तों sunny deol को दोबारा से चांस मिला है, तो sunny deol को ये, sunny deol को ये चांस जो मिला है भाई, उनसे जुड़े हुए जो लोग हैं भाई वो मिस नहीं करना चाहते। अब आमिर खान और sunny deol देखो आपस में मुझे नहीं लगता ज्यादा बातचीत करते होंगे, लेकिन जब स्टारडम आता है तो लोग बाग एक दूसरे से मिलना शुरू कर देते हैं। काम की वैल्यू है, घर बैठे की कोई वैल्यू नहीं है। दोस्तों मैं तो ये मानता हूं कि उगते हुए सूरज को सभी सलाम करते हैं। इस टाइम पे sunny deol का दोस्तों एक दौर दोबारा से स्टार्ट हो चुका है और आमिर खान दोबारा से उनके साथ जुड़े हैं। तो भाई देखो कहीं ना कहीं sunny deol का भी फायदा है, आमिर खान का भी फायदा है और rajkumar santoshi को तो दोनों हाथों में लड्डू मिल ही रहे हैं। फिलहाल तो दोस्तों अगर मैं इसके teaser की आपसे बात करूं या पोस्टर की बात करूं तो 19 अक्टूबर को sunny deol का दोस्तों बर्थडे आ रहा है। उस दिन देखो हो सकता है कुछ ना कुछ इस मूवी से रिलेटेड announcement हो, या तो पोस्टर में के रूप में हो या फिर इसके कुछ ना कुछ तो आए, कुछ ना कुछ तो आए, ग्लिम्स आए या कुछ भी आए। 19 अक्टूबर को sunny deol साहब का बर्थडे आता है। उन्नीस सौ सत्तावन से लगा लो आप कितने साल के हो गए वो। बाकी यह है कि 19 अक्टूबर को देखो कुछ ना कुछ आ सकता है। मूवी का दोस्तों गर्मा गर्मी बनी हुई है। और अगर देखो जिस तरीके से बाकी और एक्टर के जो announcement होती है भाई, 23 अक्टूबर यानी कि प्रभास के जो मूवी आ रही है सलार, वहां पे उसका ट्रेलर आने की announcement हो रही है।
एंड दोस्तों शाहरुख खान के सेकंड नवंबर डंकी का Teaser आने की announcement हो रही है। अब sunny deol के बर्थडे में दोस्तों हो सकता है कुछ ना कुछ ये एक पोस्टर दे दे और पोस्टर के साथ में I think so एक रिलीज डेट दे दे। देखो मूवी कंफर्म है भाई अगले साल आएगी, ये तो मुझे कंफर्मली कंफर्मली पता है कि मूवी अगले साल आनी है, लेकिन अब ये भी नहीं है कि जनवरी की 26 तारीख में आएगी, इतनी जल्दी भी नहीं है क्योंकि मूवी की अभी shooting भी स्टार्ट ढंग से नहीं हुई है, ढंग से नहीं हुई है। I think so ये मूवी भाई 15 अगस्त के आसपास आ सकती है, 15 अगस्त के आसपास आ सकती है, जिस टाइम पे gadar 2 आई थी। ये लोग पूरी पूरी कोशिश करेंगे gadar 2 जहां पे रिलीज हुई थी, यानी कि 11, 12, 13, 14 या 15। देखो 11 तारीख इसलिए थी क्योंकि 15 अगस्त में टाइम था। अब देखो ऐसा है कि वीकेंड लंबा मिल रहा था, तो इसी वजह से 15 अगस्त के आसपास जिस तरीके से ये लोग उसकी रिलीज डेट रखेंगे, तो I think so ऐसा हो सकता है कि lahore 1947 भाई 15 अगस्त में रिलीज हो, क्योंकि ठीक वही दौर है, वही आज़ादी का दौर दिखाया जाएगा और 15 अगस्त से अच्छा मौका इस मूवी की रिलीज डेट के लिए नहीं होगा। तो I think so कुछ ना कुछ पोस्टर ये लोग निकाले भाई, ट्रेंडिंग बनाओ इस, इसको ट्विटर पे जाके मेकर्स को बोलो भाई कम से कम एक पोस्टर तो दो फिलहाल। तो फिलहाल दोस्तों अभी तक के लिए इतना ही, बाकी जो भी अपडेट आएगी वो मैं आपको जरूर दूंगा। एक छोटी से छोटी अपडेट के लिए बैठा तो हूँ यार, सब्सक्राइब कर लो, बैठा हूँ सब कुछ देने के लिए। तो फिलहाल अभी तक के लिए इतना ही, मिलता हूँ आपसे अगले किसी वीडियो में। Thanks for watching.